हाय दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम, कैसे आप लोग? मेरा नाम नबील है। iPhone 15 सीरीज की आज जो न्यूज़ मैं आपको बताने वाला हूँ काफी कमाल की न्यूज़ है और मैक्सिमम न्यूज़ जो है वो लेटेस्ट न्यूज़ है। और ज्यादा अच्छे से मैं इसलिए बता सकता हूँ क्योंकि आज मेरे पास है iPhone 15 pro का एक एक्चुअल डमी मॉडल। अब यहाँ पे एक्चुअल डमी कैसे है, क्योंकि जो कैड रेंडर्स होते हैं iPhone 15 सीरीज के, इससे ही जो केस मैन्युफैक्चरर्स है वो ये डमी मॉडल बनाते हैं जिससे वो लोग केस बना सकते हैं। तो बैंक्स के केस है मेरे पास आज, और इसके साथ जो है आपको कैसा यहाँ पे चेंजेस वगैरह देखने मिलेंगे ज्यादा अच्छे से हम देख पाएंगे इस वीडियो में। तो यहाँ पे अगर मैं iPhone 15 Pro और 14 Pro Max जो है मेरा उसको साइड बाय साइड रख दूं तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि जो कैमरा है उसके लेंसेज का साइज स्लाइटली बड़ा है, कैमरा बम भी स्लाइटली बड़ा दिख रहा है और कैमरा जो है स्लाइटली आपको बाहर भी नजर आएगा बॉडी से। थिकनेस भी अगर हम देखें तो यहाँ पे स्लाइटली थिकर है iPhone 15 Pro 14 Pro के मुकाबले, और ऐसा इसलिए है क्योंकि इसमें इस बार लार्जर बैटरी आने वाली है 4000 mAh के आसपास 15 Pro में और 4300 के आसपास जो है 15 Pro Max में आपको देखने मिलेगी, जहां पे आपको सुपीरियर बैटरी लाइफ देखने मिलेगी इस बार के प्रो मॉडल्स के मुकाबले काफी ज्यादा, और नॉन प्रो में भी इस बार के प्रो मॉडल के मुकाबले बड़ी बैटरी आपको देखने मिलने वाली है। और सबसे इंपॉर्टेंट यहाँ पे दो चीजें होने वाली, जिसमें से एक चीज तो आपको पता ही है कि टाइटेनियम का फ्रेम आने वाला है, ये स्टेनलेस स्टील के बजाय, और यहाँ पे ये जो साइलेंट स्विच है अपना ये चले जाने वाला है और इसकी जगह हमको देखने मिलने वाला है ये एक्शन बटन। तो यहाँ पे एक्चुअल में एक्शन बटन कैसा है वो देख सकते हैं आप, और इसको मैं बैंक्स के केस में डाल के आपको दिखा देता हूँ। अब ये जो बैंक्स का केस है ये एक MagSafe compatible drop tested case है। यहाँ पे मैं केस भी दिखा देता हूँ आपको, और ये बना है केवलार से जो कि एक बुलेट प्रूफ मटेरियल है। तो यहाँ पे केस देख सकते हैं काफी प्यारा है और लुक भी इसका बहुत अच्छा है, और यहाँ पे एकदम प्रॉपर प्रोटेक्शन वगैरह इन्होंने इसके अंदर बनाई है कैमरा लेंसेज के लिए। लेकिन यहाँ पे जो इंपॉर्टेंट चीज है वो ये है कि ये आपको यहाँ पे एक्शन बटन देखने मिल रहा है, तो इसको आप, आप स्लाइड नहीं कर सकते, इस तरीके से स्विच नहीं कर सकते, आपको इसको प्रेस करना पड़ेगा। और ये जो एक्शन बटन है कैसा काम करेगा ये तो फोन आने के बाद या एप्पल के इवेंट में ही हमको पता चल जाएगा। मतलब उसको आप मल्टीपल उससे एक्शंस कर सकते हैं, साइलेंट कर सकते हैं, क्या कर सकते हैं वो यहाँ पे हमको पता चलेगा उस इवेंट में। बट ये चीज आने वाली है, इस केस से हमको पता चल जाता है। और ये केस मैन्युफैक्चरर्स इतने करोड़ों रुपए लगा के जो ये केसेस बनाते हैं, ये कोई मजाक मस्ती वाली चीज तो है नहीं कि बना दिया इतना बड़ा लॉट और लॉन्च डे से ही अवेलेबल है और बिना किसी हाथ पैर की न्यूज के जो है ये चीज ये लोग बनाएंगे, तो ऐसी बात नहीं, ये कंफर्म चीज है, इसलिए यहाँ पे इन्होंने ये चीज ऑलरेडी प्रोडक्शन की हुई है। और इनका एक काफी अच्छे क्वालिटी का लेंस प्रोटेक्टर भी आता है, अगर आपको ये सब लेना है तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वर्ल्ड वाइड जो है आप कहीं से भी इसको मंगवा सकते हो। और iPhone 15 सीरीज की जो कलर्स है मुझे पर्सनली काफी अच्छे लगे, बहुत लोग को जो है इतने अच्छे लगे। आप ये कलर्स देखिए और बताइए मुझे कलर्स आपको कैसे लग रहे हैं। तो ये कंप्लीट iPhone 15 का लाइनअप है जिसमें 15 प्रो मॉडल्स भी है और 15 के नॉन प्रो मॉडल्स भी है। अगर नॉन प्रो मॉडल्स के हम कलर्स की बात करें तो यहाँ पे एक ब्लैक है, स्टारलाइट है जिसको हम व्हाइट बोलते हैं, कोरल है, ब्लू है और फिर येलो है। कोरल और ब्लू जो है ये बहुत सिमिलर लग रहे हैं आईफोन 10R से, लेकिन यहाँ पे जो रिसेंट पिक्चर्स निकल के आ रही है उसमें इतना ब्राइट कलर इनका नजर नहीं आ रहा है। तो देखना है अगर ब्राइट कलर निकाले तो अच्छा रहेगा, क्योंकि नॉन प्रो के कलर्स थोड़े ऐसे फीके फीके से होते हैं तो मजा नहीं आता, ब्राइट होते हैं तो अच्छा लगता है। जैसे ये मेरे iPhone 14 plus का ब्राइट येलो कलर है, देखने में काफी खूबसूरत है फीके कलर्स के मुकाबले। और 15 और 15 प्लस जो है एक लाइट ग्रीन कलर में भी आ सकते हैं। ये एक और नया कलर जो है यहाँ पे हमको देखने मिल रहा है according to leaks and rumours, तो ये भी काफी जो है देखने में अच्छा लग रहा है और डिफरेंट भी लग रहा है। और अगर हम प्रो के कलर्स की बात करें तो मुझे पर्सनली ये जो सेट ऑफ कलर्स है बहुत पसंद आए। सबसे पहले स्पेस ब्लैक है जो अभी करंटली मैं यूज कर रहा हूँ अपने 14 Pro Max के ऊपर। फिर उसके बाद टाइटेनियम कलर है जो कि मुझे सबसे प्यारा लगा, जो टाइटेनियम फिनिश साइड में आ रही है, सेम कलर बैक पे भी देखने मिले तो काफी खूबसूरत और अच्छा लगेगा। उसके बाद सिल्वर फिनिश है जो व्हाइट जैसा ही नजर आता है, जो कि एग्जैक्टली सेम है इस फोन के जैसा। और फिर एक डार्क ब्लू कलर भी आपको इसके अंदर देखने मिल रहा है जो कि 12 प्रो 12 Pro Max जैसा काफी एक सिमिलर कलर है, तो ये भी एक अच्छा कलर है। और इसी के साथ इनके साथ आने वाली जो टाइप सी वाली केबल्स है वो ब्रेडेड होगी, साथ ही साथ कलर कोडेड भी होगी। खास करके अगर हम बात करें नॉन प्रो मॉडल्स की, तो जो कलर का आईफोन आप लेंगे वो कलर की केबल आपको यहाँ पे देखने मिल सकती है। और यहाँ पे बॉटम भी देख लीजिए दोनों फोन का, तो यहाँ पे 15 प्रो के अंदर आपको टाइप सी पोर्ट जो है ये साफ नजर आ रहा है इस डमी मॉडल के अंदर। और गाइस iPhone 15 की वीडियो आप देख रहे हो तो अच्छे फोन चलाने का शौक रखते हो तो अच्छे कार्ड्स भी आपको रखना चाहिए। तो यहाँ पे जिस कार्ड की मैं बात कर रहा हूँ वो है HDFC Tata Neu card. ये जो HDFC Tata Neu card है ये एक रुपे कार्ड है, तो ये आपके यूपीआई आईडी से लिंक हो सकता है ताकि आप उन मर्चेंट्स को पेमेंट कर सके जो लोग यूपीआई का इस्तेमाल करते हैं। जैसे हम लोग यूपीआई ट्रांजैक्शन करते हैं वैसे ही यूपीआई ट्रांजैक्शन इस कार्ड से भी आप कर सकते हो। इस कार्ड पे आपको सेवन परसेंट कैशबैक मिलता है in the form of new coins जब आप ट्रांजैक्शन करते हो टाटा के ब्रांड्स पे, जैसे Big Basket, Air Asia, Tata one M G, Croma, Westside, Titan, Tanishq और टाटा क्लिक। और ये एप्लीकेबल रहेगा टाटा न्यू ऐप या वेबसाइट के थ्रू अगर आप ट्रांजैक्शन करते हो तो। और एज ए वेलकम बेनिफिट आपको फोर नाइनटी नाइन के न्यू कॉइन्स भी मिल जाते हैं और वन परसेंट का मनी बैक मिलता है ऑन ऑल यूपीआई ट्रांजैक्शंस, चाहे वो ऑनलाइन हो ऑफलाइन हो, in the form of new coins. एक लाख से ज्यादा स्पेंड करने पे एनुअल फी वेवर भी मिलता है, फोर डोमेस्टिक लाउंज एक्सेस मिलते हैं पर ईयर। और अगर कोई आपके कार्ड से फ्रॉड ट्रांजैक्शन कर देता है तो आपको जीरो लॉस कार्ड लायबिलिटी भी मिलती है। Overall HDFC Tata Neu card एक काफी यूजफुल कार्ड है जो आप में से सभी के पास होना चाहिए। इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में, वहां से जाके इसके लिए आप साइन अप कर सकते हो। अब iPhone 15 सीरीज की वापस से बात करते हैं गाइस, तो यहाँ पे बैटरी अगर बड़ी दे रहा है एप्पल तो उसी के साथ जो है चार्जिंग स्पीड भी इंप्रूव कर रहा है। आईफोन 14 सीरीज जो है उसमें आपको देखने मिलती है 27 वॉट तक की फास्ट चार्जिंग, मतलब 20 वॉट का चार्जर एप्पल बनाता है, लेकिन अगर आप कोई और चार्जर यूज करते हो 27 वॉट्स दे सकता है, ये प्रूवन है, ऑलरेडी लोगों ने टेस्ट किया हुआ है। iPhone 15 सीरीज के अंदर खास करके प्रो मॉडल्स के अंदर 35 वॉट की चार्जिंग जो है आपको इस बार देखने मिल सकती है। तो स्लाइटली फास्टर चार्जिंग जो है ये जरूरी है क्योंकि इस बार बैटरी भी बड़ी दी है एप्पल ने, और ऑलरेडी 35 वॉट का एक चार्जर एप्पल के पास है भी, तो वो भी एप्पल बेचना चाहेगा और 20 वॉट वाले से महंगा भी है वो। बट इसका मतलब ये नहीं कि आप 20 वॉट का चार्जर यूज नहीं कर सकते, वो भी आप यूज कर सकते हैं, स्लाइटली स्लोअर चार्जिंग देगा आपको वो। गाइस आप लोग जानते हैं कि एप्पल जो है अपने लेदर प्रोडक्ट्स के लिए भी जाना जाता है, जैसे ये लेदर वॉलेट्स और आईफोन्स के साथ आने वाले लेदर केसेस। लेकिन इस बार जो है एप्पल ये लेदर वाला पार्ट हटाने वाला है क्योंकि एनिमल स्किन से ही लेदर बनता है और ज्यादा एनवायरमेंट फ्रेंडली मटेरियल की तरफ उनको जाना है। तो नया केस ये लोग यहाँ पे निकालने वाले लेदर की जगह iPhone 15 सीरीज के लिए, जिसका नाम रह सकता है फाइन वोवन। तो इन इमेजेस से आप देख सकते हो ये केस जो है किस तरीके का नजर आ रहा है। एक वोवन फैब्रिक है, सिला हुआ जो है ये कपड़ा जैसा मटेरियल है जिसको एप्पल लेदर की जगह जो है इस बार निकालने वाला है। तो आप इसके बारे में क्या सोचते हैं मुझे कमेंट में बताइए कि लेदर की जगह ये निकालना सही है या फिर आप लेदर पसंद करते हैं, क्योंकि लेदर के केसेस होते हैं इनके अच्छे हैं लेकिन over a period of time जो है खराब भी जाते हैं, क्रैक भी हो जाते हैं। तो शायद ये मटेरियल ज्यादा ड्यूरेबल रहेगा, लेकिन लेदर की भी अपनी एक अलग बात होती है। गाइस iPhone 15 pro और प्रो मैक्स के अंदर जो टाइप सी पोर्ट आने वाला है वो काफी हायर स्पीड जो है डेटा ट्रांसफर के लिए सपोर्ट करेगा और यूएसबी 3.2 या फिर थंडरबोल्ट स्पीड जो है ये डिवाइसेस सपोर्ट करेंगे। 20 से लेके 40 जीबीपीएस तक की स्पीड आपको मिलेगी डेटा ट्रांसफर के लिए इनमें। और वहीं पे जो नॉन प्रो मॉडल है 15 और 15 प्लस, इसमें यूएसबी 2.0 देखने मिलेगा, जो अभी करंटली 14 और 14 प्लस में देखने मिलता है। तो नॉन प्रो मॉडल वालों की स्पीड कम और प्रो मॉडल वालों की स्पीड ज्यादा रहेगी 15 सीरीज के अंदर। और ये तब काम आएगी जब आप डेटा ट्रांसफर करते हैं या फिर बैकअप बनाते हैं अपने पीसी या मैक पे अपने आईफोन से। और ये जो यूएसबी 2.0 है इसे 480 एमबीपीएस की स्पीड सपोर्ट करता है। आखिरी दो न्यूज है दोस्तों एप्पल वॉच और एयरपॉड से रिलेटेड। अगर आप Apple Watch Series 9 लेने का सोच रहे हो तो उसमें जो स्टेनलेस स्टील के मॉडल है उसमें एप्पल 3D प्रिंटिंग टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल कर सकता है और यहाँ पे solid block of stainless steel से कट करके वो वॉच नहीं बनाएंगे, शायद उसको 3D प्रिंट करेंगे, अलग अलग मटेरियल का इस्तेमाल करेंगे और जो पाउडर मटेरियल है इससे 3D प्रिंट करके वो लोग वॉच बना सकते हैं। तो इसके बारे में आप क्या सोचते हैं मुझे बता सकते हैं, क्या वो स्टेनलेस स्टील वाली जो फिनिश है वो लुक है इसमें आएगा या फिर नहीं आएगा? एप्पल कर रहा है तो सोच समझ के कर रहा होगा और करने के बाद जो प्रोडक्ट निकालते हैं वो क्वालिटी पे कॉम्प्रोमाइज तो करते नहीं है, लेकिन कैसी रहेगी ये वॉच ये देखने वाली बात होगी। वैसे सीरीज 9 के अंदर ज्यादा मैं कुछ एक्सपेक्ट नहीं करा कि बहुत ही कुछ ग्राउंड ब्रेकिंग आने वाला है, वॉच अल्ट्रा 2 कुछ आए तो मजा आएगा। और रही बात एयरपॉड्स प्रो की, तो AirPods Pro 2 आप जानते ही है कि लाइटनिंग पोर्ट के आते हैं, लेकिन USB C पोर्ट के साथ एप्पल नए एयरपॉड जो है वो लॉन्च कर सकता है इस इवेंट के अंदर। लेकिन अगर आपने प्रो 2 लिया है तो आप ज्यादा कुछ मिस आउट नहीं करेंगे, बस एक टाइप सी पोर्ट उसके अंदर होगा और अगर आप 15 सीरीज ले रहे हैं तो दोनों को अलग अलग केबल से आपको चार्ज करना पड़ेगा। वायरलेस चार्जिंग यूज करते हैं तो फिर अलग बात है। इसके अंदर और कोई चेंज होगा या नहीं होगा ये तो इवेंट के बाद ही हमको पता चलेगा, लेकिन ओवरऑल अभी यहाँ पे यही चीज हमको जो है पता चली है कि इसमें टाइप सी पोर्ट आने वाला है। तो यही थी दोस्तों कहानी iPhone 15 pro की। Thanks to Benks जिन्होंने हमको जो है ये केसेस वगैरह भेजे और काफी अच्छे केसेस है। एक्शन बटन भी हमको देखने मिला, इनका लिंक डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा, वहां से जाके आप परचेज करना तो कर सकते हैं। दुनिया में कहीं भी हो तो ये केसेस आपको मिल जाएंगे। और जिस कार्ड के बारे में मैंने आपको बताया था उसका लिंक भी डिस्क्रिप्शन में है, तो यूपीआई ट्रांजैक्शन ज्यादा करते हैं उस कार्ड का इस्तेमाल आप कर सकते हैं, जो कि HDFC Tata Neu card. उम्मीद करता हूं दोस्तों आपको आज का वीडियो पसंद आएगा, पसंद आए वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Good bye.